हरियाणा के 14 शहरों के लिंगानुपात में कमी दर्ज की गई है। वहीं जन्म के समय लिंगानुपात में पिछले साल की तुलना में एक अंक की भी गिरावट आई है। आपको बता दें कि साल 2023 में प्रति 1000 लड़कों पर 916 लड़कियों का जन्म दर्ज किया गया था, जबकि साल 2022 में 917 था। वहीं आपको बता दें कि 2021 में ये आंकड़ा 914 था, मगर पुराने आंकड़ों को देखें तो साल 2019 में 923 पहुंच गया था। राष्ट्रीय स्तर की तुलना में हरियाणा का लिंगानुपात काफी पीछे है। राष्ट्रीय औसत 933 है। कम होते लिंगानुपात पर सरकार गंभीर है। आपको बता दें कि सरकार की ओर से सभी उपयुक्तों को निगरानी बढ़ाने और नजर बढ़ाने के निर्देश दिए गए हैं। साल 2023 में जिन शहरों के लिंगानुपात में गिरावट दर्ज की गई, उनमें फतेहाबाद, नूह, सिरसा, यमुनानगर, जींद, कैथल, पानीपत, अंबाला, चरखी दादरी, सोनीपत, महेंद्रगढ़, रोहतक, करनाल और भिवानी शामिल है। वहीं गुरुग्राम, पलवल, कुरुक्षेत्र, फरीदाबाद, पंचकुला, हिसार, रेवाड़ी और झज्जर में वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं पिछले साल प्रदेश में कुल पाँच लाख पचास हजार चार सौ पैंसठ बच्चों ने जन्म लिया था, जिनमें से दो लाख सत्तासी हजार तीन सौ छत्तीस लड़के और दो लाख तिरसठ हजार एक सौ उनतीस लड़कियां शामिल थी। एसआरबी के आंकड़ों के मुताबिक राज्य में सबसे ज्यादा गिरावट वाले पांच ऐसे शहर हैं जिनका लिंगानुपात 900 से नीचे दर्ज किया गया है। इनमें सबसे खराब स्थिति रोहतक की है। साल 2022 में रोहतक का लिंगानुपात 936 था, जो कि 2023 में घटकर आठ सौ तिरासी रह गया। तिरपन पॉइंट की गिरावट देखी गई है। वहीं दूसरा शहर चरखी दादरी है। चरखी दादरी में साल 2022 में लिंगानुपात 933 था, जो कि साल 2023 में आठ सौ संतानवे रिकॉर्ड किया गया। वहीं महेंद्रगढ़ की बात की जाए तो महेंद्रगढ़ का लिंगानुपात आठ सौ सत्तासी दर्ज किया गया, जो कि एक साल पहले 907 पर था। सोनीपत का लिंगानुपात 2022 में आठ सौ चौरानवे था, जो कि साल 2023 में आठ सौ अंठानवे रिकॉर्ड किया गया है। वहीं अंबाला में 15 पॉइंट की गिरावट के साथ 919 रिकॉर्ड हुआ है। लिंगानुपात बढ़ने के मामलों में पांच शहरों में पलवल, पंचकुला, फतेहाबाद, नूह और गुरुग्राम शामिल है। पलवल में साल 2022 में लिंगानुपात 946 दर्ज किया गया, जो कि साल 2022 में 922 था। पंचकुला में लिंगानुपात 938 से 942, फतेहाबाद में 934, नूह में 932 और गुरुग्राम में 928 दर्ज किया गया है। लिंगानुपात के मामले में हरियाणा काफी बदनाम रहा है। बता दें कि साल 2015 में हरियाणा में 1000 लड़कों पर आठ सौ छिहत्तर लड़कियों ने जन्म लिया था। हालांकि इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पानीपत से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत की। इसके बाद पूरे राज्य में जन जागरूकता अभियान और लड़कियों के लिए कई सारे स्कीम की शुरुआत की गई। इसके बाद हरियाणा में लिंगानुपात में वृद्धि दर्ज की गई। वहीं साल 2019 में 923 और साल 2020 में 922 रिकॉर्ड किया गया।
इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग से जुड़े एक अधिकारी ने बताया कि हरियाणा में भ्रूण जांच को लेकर काफी सख्ती है। बीते पाँच साल में भ्रूण जांच से संबंधित दो हज़ार तीन सौ सत्तासी छापे मारे गए। इनमें से 500 छापे हरियाणा से बाहर भी मारे गए हैं। इसके बावजूद भी लोग इसमें कामयाब हो रहे हैं। हाल के दिनों में स्वास्थ्य विभाग के सामने बड़ा चैलेंज पोर्टेबल मशीनों को लेकर है। अब मोबाइल के साइज के बराबर की मशीनें हैं जिनका इस्तेमाल लोग कर रहे हैं। तो अभी के लिए केवल इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी तमाम जानकारी और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ इंडिया न्यूज हरियाणा पर। नमस्कार।